हेलो स्टूडेंट, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम बीएससी थर्ड ईयर के पेपर फर्स्ट की यूनिट फर्स्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो आज हम आपकी यूनिट फर्स्ट प्रारंभ करेंगे। तो यूनिट फर्स्ट में आपका टॉपिक है, फर्स्ट टॉपिक है आज का इंटरनल एंड एक्सटर्नल ऑपरेशंस, आंतरिक एवं बाह्य संक्रियाएं। तो इंटरनल ऑपरेशन क्या होता है और एक्सटर्नल ऑपरेशन क्या होते हैं उसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो इसके लिए आपको एक तो Vector Space होगा तथा एक फील्ड, दो टर्म आपके काम में आए, यूज होगी इसमें। तो देखें सबसे पहले इंटरनल ऑपरेशन की डेफिनेशन। माना बी एक अरिक्त समुच्चय है, नॉन एम्प्टी सेट है, तब द्विआधारी संक्रिया बाइनरी ऑपरेशंस स्टार, द्विआधारी संक्रिया को हम स्टार से डिनोट कर रहे हैं, स्टार बी क्रॉस बी से बी में, तो एक एलिमेंट बी में लेंगे, दूसरे एलिमेंट भी किसमें लेंगे, बी में, और दोनों का कार्टेशियन प्रोडक्ट किसमें प्राप्त होना चाहिए, बी में प्राप्त होना चाहिए। तो वो क्या है, द्विआधारी संक्रिया है। तो बी में एक आंतरिक संक्रिया कहलाती है जिसके अंतर्गत प्रत्येक A belongs to B comma B belongs to B के लिए A star B belongs to किसमें होना चाहिए, बी में, तो आंतरिक संक्रिया कहलाती है, तो इंटरनल ऑपरेशन कहलाता है। उदाहरणतः पूर्णांकों के समुच्चय जेड में संख्याओं का योग एवं गुणन आंतरिक द्विआधारी संक्रिया है। तो पूर्णांकों के समुच्चय, पूर्णांक संख्या लें आप कोई भी, जैसे हमने एक ली और दो ली, दोनों का गुणनफल करें तो क्या प्राप्त होगा आपको, दो। दो भी किसमें बिलोंग करता है, पूर्णांक संख्या। तो पूर्णांकों का जो समुच्चय है उसका संख्याओं का योग एवं गुणन, तो योग करें वन और टू का तो कितना प्राप्त होगा, थ्री, और थ्री भी किसमें बिलोंग करता है, जेड में बिलोंग करता है। और अगर दोनों का गुणा करें तो हमें कितना प्राप्त होगा, वन और टू को, तो टू प्राप्त होगा, वो भी किसमें बिलोंग करता है, जेड में। तो पूर्णांकों के समुच्चय में, समुच्चय जेड में संख्या का योग एवं गुणन आंतरिक द्विआधारी संक्रिया है। पुनः यदि बी और एफ, we Vector Space है, एफ फील्ड है, दो अरिक्त समुच्चय है, तो एफ क्रॉस बी से बी में परिभाषित कोई प्रतिचित्रण, उस प्रतिचित्रण को हम संक्रिया के रूप में क्या ले रहे हैं, ओ से डिनोट करते हैं। तो ओ एफ क्रॉस बी से बी में समुच्चय बी में एफ पर बाह्य द्विआधारी संक्रिया कहलाती है। इस संक्रिया के अंतर्गत ए बिलोंग्स टू किसमें से ले रहे हैं हम, एफ में से ले रहे हैं, और B small, small B belongs to capital B. तो इसके दोनों का जो संक्रिया कराएँगे, एक ही संक्रिया किस पे करा रही, बी पे, तो वो किसमें प्राप्त, किसमें प्राप्त होगा हमें, बी में प्राप्त होगा। For all A belongs to F तथा for all small B belongs to capital B. तो इसका Example है, स्टैंडर्ड Example है, मैट्रिक्स का अदिश गुणनफल मैट्रिक्स समुच्चय एम में वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर पर एक बाह्य द्विआधारी संक्रिया है। तो कोई भी मैट्रिक्स है उसका क्या लें, अदिश गुणनफल ले, मैट्रिक्स समुच्चय एम में वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर पर एक बाह्य द्विआधारी संक्रिया है। इसके बाद अगली डेफिनेशन है आपकी Vector Space, सदिश समष्टि।
तो पहले डेफिनेशन देखें। माना एफ क्या है, क्षेत्र है, उस पर दो आपकी संक्रियाएं हैं, दो दो संक्रियाएं हैं, ऑपरेशंस हैं, एक तो प्लस और एक डॉट। तो माना एफ दो संक्रिया ऑफ एफ डिफाइन है, एक फील्ड है, क्षेत्र है, तथा वी एक अरिक्त समुच्चय है, तब वी क्षेत्र एफ पर एक सदिश समष्टि कहलाता है। यदि बी में परिभाषित दो संक्रियाएं सदिश योग के लिए बी क्रॉस बी से वी में तथा अदिश गुणन के लिए एफ क्रॉस बी से किसमें प्राप्त, किसमें होगा, बी में, निम्न प्रतिबंध संतुष्ट करती है। तो आपके जो प्रतिबंध दे रखे हैं इन प्रतिबंधों को अगर संतुष्ट करती है तो वो क्या कहलाता है, Vector Space कहलाता है। तो उसमें फर्स्ट प्रॉपर्टी है V one B comma plus plus संक्रिया के लिए क्रम विनिमय समूह है, क्रम विनिमय क्या है, ग्रुप है। इसके बाद से एक बी टू प्रॉपर्टी है, ए का अदिश गुणन लें, ए का क्या लें, अदिश गुणन लें अल्फा प्लस बीटा के साथ बराबर A dot alpha plus A dot beta for all A belongs to F तथा ए तो क्या है, स्केलर है, तथा for all alpha beta belongs to क्या है, बी वेक्टर है। अर्थात अदिश गुणन सदिश योग का बंटन करता है। जो अदिश गुणन है वो सदिश योग का क्या करता है, बंटन करता है, बंटन तक गुणधर्म वो सेटिस्फाई करती हो। बी थ्री प्रॉपर्टी है ए प्लस बी का अदिश गुणन लें किसके साथ, अल्फा के साथ, तो बराबर A dot alpha plus B dot alpha for all A comma B belongs to F तथा for all alpha belongs to B, अर्थात सदिश का गुणन अदिश योग का बंटन करता है। बी फोर प्रॉपर्टी है ए बी डॉट अल्फा बराबर A into B dot alpha for all A B belongs to F तथा for all alpha belongs to B, अर्थात अदिश गुणन क्या है, सहचारी है। और फिर बी फाइव प्रॉपर्टी है, वन का किसके साथ अदिश गुणन लें, अल्फा के साथ, तो क्या प्राप्त होगा, alpha for all alpha belongs to B, जब वन क्षेत्र एफ का इकाई अवयव है, यूनिट एलिमेंट है। सामान्यतः क्षेत्र एफ पर सदिश समष्टि वी को बी ओवर एफ से व्यक्त करते हैं, बी ओवर एफ से व्यक्त करते हैं, परंतु यदि क्षेत्र एफ स्वयं स्पष्ट हो तो इसे केवल बी से भी व्यक्त किया जा सकता है। अगर क्षेत्र एफ फील्ड है आपका क्या है, स्वयं स्पष्ट हो तो उसे केवल बी से भी व्यक्त किया जा सकता है। प्राय बी के अवयवों को सदिश वेक्टर कहते हैं तथा क्षेत्र एफ के अवयवों को अदिश स्केलर कहा जाता है। तो आप ध्यान रखें बी के जो एलिमेंट होते हैं उनको क्या कहते हैं, वेक्टर्स बोल कहते हैं, तथा एफ के जो एलिमेंट होते हैं उनको स्केलर कहा जाता है। तो जो बी वेक्टर है ये इन पांच प्रॉपर्टियों को सेटिस्फाई करेगा तो Vector Space कहलाता है। तो Vector Space के लिए पांचों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होनी चाहिए। इसके बाद है रिमार्क्स।
फर्स्ट है, समुच्चय बी के अवयवों को सुविधा के लिए सदिश कहा जाता है, किंतु यह सदिश बीजगणित में प्रयुक्त सदिश राशि से सर्वथा भिन्न है। तो यहाँ पे हम जो समुच्चय बी है उसके अवयवों को सदिश कहते हैं, वेक्टर कहते हैं, लेकिन जो बीजगणित में प्रयुक्त जो सदिश राशि होती है उससे सर्वथा क्या होता है, भिन्न होता है। क्योंकि वहाँ तो परिमाण और क्या होते हैं, दिशा होती है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वेक्टर कहा जाता है, उससे भिन्न है। सदिश समष्टि बी ओवर एफ में चार संक्रियाओं का प्रयोग किया जाता है। क्षेत्र एफ में दो विभिन्न आंतरिक संक्रिया होती है, प्लस और डॉट। समुच्चय बी में एक आंतरिक संक्रिया होती है प्लस तथा बी में एफ पर एक बाह्य संक्रिया डॉट होती है। यद्यपि इन चार संक्रियाओं में से दो को प्लस चिन्ह से तथा दो को डॉट चिन्ह से व्यक्त करते हैं, परंतु प्रयोग के संदर्भ में हमें यह स्पष्ट रहना चाहिए कि प्लस या डॉट चिन्ह कौन सी संक्रिया के लिए प्रयोग में लिया जा रहा है। उदाहरणार्थ है, यदि A comma B belongs to F है, स्केलर है, तब A plus B belongs to F क्षेत्र एफ में योग को व्यक्त करता है, जिसे प्राय अदिश योग कहते हैं। तथा यदि alpha comma beta belongs to B है तो alpha plus beta belongs to B समुच्चय बी में योग को व्यक्त करता है, जिसे प्राय सदिश योग कहते हैं। इस प्रकार A dot B belongs to F क्षेत्र एफ में गुणन को व्यक्त करता है तथा A dot alpha belongs to B सदिश समष्टि की बाह्य संक्रिया अदिश गुणन को व्यक्त करता है। प्रत्येक सदिश समष्टि में दो प्रकार के शून्य अवयवों का प्रयोग होता है। बी के शून्य अवयव अर्थात योग तत्समक को हम गहरी छपाई वाले बोल्ड फेस टाइप से प्रदर्शित करते हैं, जिन्हें शून्य सदिश जीरो वेक्टर कहते हैं। जीरो है वो डार्क होता है, थोड़ा क्या होता है, गहरी छपाई डार्क के रूप में प्रदर्शित किया जाता है, उसे क्या कहते हैं, शून्य वेक्टर, जीरो वेक्टर कहते हैं। तथा क्षेत्र एफ के शून्य अवयव को जो फील्ड होता है उसके शून्य अवयव को सामान्यतः जीरो से व्यक्त करते हैं, वो ज़्यादा डार्क के रूप में नहीं होता, गहरी छपाई के रूप में नहीं होता है, जिसे शून्य अदिश कहते हैं। अगर वो नॉर्मल है, जीरो के रूप में लिख रहे हैं तो वो मानेंगे हम शून्य क्या है, अदिश है, और अगर गहरा कर रखा है थोड़ा तो वो क्या है, शून्य सदिश है। यदि किसी प्रकार का भ्रम पैदा न हो तो दोनों शून्य अवयव के एक ही प्रतीक जीरो से व्यक्त कर सकते हैं। चौथा नंबर की टिप्पणी आपकी रिमार्क है, सदिश समष्टि जिसमें केवल शून्य सदस्य ही एकमात्र अवयव है, शून्य समष्टि नल स्पेस या तुच्छ समष्टि ट्रिवियल स्पेस कहलाता है, जिसे जीरो से व्यक्त करते हैं। जीरो को किसके अंदर लिखते हैं, सेट के अंदर से व्यक्त करते हैं। पांचवा नंबर का आपका रिमार्क है, यदि एफ इक्वल टू क्या है, क्षेत्र है, वो एफ स्केलर किसके इक्वल है, आर के वास्तविक संख्या का क्षेत्र हो तो बी ओवर are को वास्तविक सदिश समष्टि रियल Vector Space कहते हैं। इसी प्रकार।
इसी प्रकार आप एफ बराबर सी हो, इस प्रकार बी ओवर सी ओ को सम्मिश्र सम्मिश्र समष्टि कॉम्प्लेक्स Vector Space तथा बी ओवर क्यू को परिमेय सदिश समष्टि रैशनल Vector Space कहते हैं। ज्यामिति के त्रिविम सदस्यों के समुच्चय को त्रिविम सदिश समष्टि थ्री डायमेंशनल Vector Space कहते हैं तथा इसे बी थ्री या बी थ्री ओवर एफ से प्रदर्शित करते हैं। तो ये जो आपकी पांच पॉइंट है रिमार्क के, ये पांचवें पॉइंट आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो इन्हें आप ध्यान रखें। इसके बाद है सदिश समष्टियों के उदाहरण, जो Example of Vector Space, जो भी सदिश समष्टियाँ हैं उनके क्या है Example है। जो सदिश समष्टि जो आपको मैंने डेफिनेशन बताई Vector Space की, वो डेफिनेशन यूज होगी आपके एग्जाम्पलों में, तो उसे डेफिनेशन को आप ध्यान रखें। तो फर्स्ट Example है आपका, every field is a Vector Space over its sub field. प्रत्येक क्षेत्र अपने उप क्षेत्र पर एक सदिश समष्टि होता है। तो प्रत्येक क्षेत्र होता है वो अपने उप क्षेत्र पर क्या होता है, एक सदिश सम, सदिश, एक सदिश समष्टि होता है। तो ये आपको प्रूव करना है। तो सॉल्यूशन देखें, माना एफ एक क्षेत्र है तथा एच इसका उप क्षेत्र है। एफ क्षेत्र है, एच इसका क्या है, उप क्षेत्र है। तब एफ को सदिशों का समुच्चय तथा एच को, एफ को सदिशों का समुच्चय तथा एच को अदिशों का समुच्चय लेने पर क्षेत्र एफ में योग संक्रिया सदिश योग तथा क्षेत्र लेने पर क्षेत्र एफ में योग संक्रिया सदिश योग तथा क्षेत्र में गुणन संक्रिया अदिश गुणन के रूप में ली जा सकती है। चूंकि ए बिलोंग्स टू क्या है, एच है, एच क्या लिया हमने, उपक्षेत्र लिया है, और small x belongs to F, F क्या है, क्षेत्र है। तो imply that A belongs to F comma x belongs to F. चूंकि एच क्या है इसका उपक्षेत्र है, एफ क्या है, क्षेत्र है। चूंकि ए बिलोंग्स टू एच है तो ए बिलोंग्स टू किसमें भी होगा, एफ में भी होगा। तो, तो imply that A into x, A into x belongs to किसमें होगा, एफ में होगा। अब हम एफ को over H, F over H में निम्न जो गुण हैं उनका अवलोकन करेंगे। जो भी आपकी Vector Space के जो भी गुण हैं उनका क्या करेंगे, अवलोकन करेंगे। पांच जो भी गुण हैं Vector Space की पांच प्रॉपर्टी होती है उनका हम अवलोकन करेंगे। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी देखें, एफ कॉमा प्लस, प्लस संक्रिया के लिए क्या है, एक क्रम विनिमय समूह है। जो क्षेत्र है वो प्लस संक्रिया के लिए क्या है, क्रम विनिमय समूह है। चूंकि एफ क्या है, एक क्षेत्र है, तो उसके लिए हम दो एलिमेंट लें तो क्रम विनिमय की प्रॉपर्टी क्या होती है, क्रम विनिमय के लिए चूंकि सबसे पहले ग्रुप की प्रॉपर्टी होती है तो ग्रुप की आपके लिए चार प्रॉपर्टी होती है। क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करना चाहिए, उसके बाद आपका क्या है, एसोसिएट प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करना चाहिए, उसके बाद प्लस संक्रिया के लिए तत्समक अवयव, जब कोई भी संक्रिया ले रहे हैं, अगर प्लस संक्रिया ले रहे हैं तो उसके लिए तत्समक अवयव क्या होना चाहिए, एग्जिस्ट करना चाहिए। इसके बाद इसका प्रतिलोम अवयव भी एग्जिस्ट होना चाहिए। उसके बाद हम क्रम विनिमय की बात कर रहे हैं तो ए डॉट बी बराबर बी डॉट ए होता है। चूँकि एफ जो एक क्षेत्र है वो क्या है, क्रम विनिमय समूह, समूह होता है।
इसके बाद ये हमने पहले पढ़ा हुआ है। इसके बाद सेकंड प्रॉपर्टी है बी टू, प्रत्येक ए बिलोंग्स टू एच तथा alpha belongs alpha comma beta belongs to F के लिए A dot alpha plus beta equal to A alpha plus A beta, क्षेत्र एफ में बंटनता गुण से, क्षेत्र एफ में किससे, बंटनता गुण से, तो बी टू प्रॉपर्टी भी सेटिस्फाई हो गई। इसके बाद बी थ्री प्रॉपर्टी है, प्रत्येक A comma B belongs to किसमें लेंगे, एच उपक्षेत्र में तथा अल्फा बिलोंग्स टू एफ के लिए A plus B into alpha equal to A into alpha plus B into alpha, क्षेत्र एफ में बंटनता गुण से। क्योंकि जो क्षेत्र एफ होता है उसमें बंटनता गुण, बंटनता का जो प्रॉपर्टी है वो भी क्या होती है, सेटिस्फाई होती है, बंटनता गुण को, बंटनता प्रॉपर्टी का संतुष्ट होती है उसमें। तो बी फोर प्रॉपर्टी है, प्रत्येक A comma B belongs to capital H तथा अल्फा बिलोंग्स टू एफ के लिए ए बी, ए बी है उसको क्या लें, कोष्टक में लिखे, into alpha equal to A into B alpha. तो एफ में क्या है, गुण साहचर्यता का गुणन है, एफ में गुणन साहचर्यता से। इसके बाद A B into alpha equal to A A into B alpha, F में क्या कौन सा गुण है, इसमें साहचर्यता का गुण है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। इसके भी बाद बी फाइव है, यदि वन एफ का इकाई अवयव हो तो one into alpha equal to alpha for all alpha belongs to F. One है वो एफ में क्या है, गुणन तत्समक अवयव है, तो वन होता है वो एफ में क्या होता है, गुणन आइडेंटिटी एलिमेंट होता है। तो ये पांच ही प्रॉपर्टी क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। तो इसके आधार पे आप कह सकते हैं कि एफ ओवर एच एक सदिश समष्टि है। तो एफ ओवर एच को आपको क्या प्रूव करना था कि एक सदिश समष्टि है। तो अतः प्रत्येक क्षेत्र अपने उपक्षेत्र पर एक सदिश समष्टि होता है। तो ये आपका Example क्या हो गया, प्रूफ हो गया। स्पेशल केस, विशेष स्थिति देखें आप, चूंकि प्रत्येक क्षेत्र एफ स्वयं का एक उपक्षेत्र भी है, प्रत्येक जो क्षेत्र होता है, फील्ड होता है, वो स्वयं का क्या होता है, उपक्षेत्र भी है। अतः प्रत्येक क्षेत्र एफ स्वयं पर अर्थात एफ ओवर एफ एक सदिश समष्टि होता है। एफ है वो अपने एफ के ऊपर ही ओवर एफ के ऊपर भी क्या होता है, एक Vector Space होता है। परिणामतः C over C, R over R, Q over R सामान्य, सामान्य योग एवं गुणन के सापेक्ष सदिश समष्टियां हैं। सामान्यतः योग एवं गुणन के लिए क्या है, Vector Space है। रिमार्क, टिप्पणी देखें, C over R, R over Q सदिश समष्टियां हैं। देखें आर लें, आर में कोई भी एलिमेंट लें हमने, जैसे चूंकि सी ओवर आर है तो सी क्या है यहाँ पे वेक्टर है और आर क्या है, फील्ड का काम कर रहा है, चूंकि बी ओवर एफ होता है। जब इसमें एलिमेंट लेंगे किसमें होना चाहिए, वेक्टर में होना चाहिए, तो बिलोंग टू किसमें करना चाहिए, सी में बिलोंग करना चाहिए। चूंकि सी में हमने आर में एलिमेंट लिया हमने कोई, चूंकि किस, किसी के लिए, जैसे हमने गुणन प्रॉपर्टी के लिए लिया, गुणन के लिए लिया, सामान्यतः गुणन प्रॉपर्टी के लिए लेते हैं, योग या गुणन प्रॉपर्टी के लिए सेटिस्फाई करना चाहिए। तो गुणन आर हमने लिया दो और इसमें लिया वन प्लस आयोटा, तो किसमें अगला एलिमेंट क्या प्राप्त होगा, टू प्लस टू आयोटा, तो बिलोंग्स टू किसमें होगा, सी में, तो सी एम में बिलोंग कर रहा है। और आर ओवर क्यू लिया हमने, जैसे क्यू में हमने एलिमेंट लिया वन अपॉइंट टू और इसमें आर लिया हमने अंडर रूट टू लिया तो under root two upon two belongs to किसमें होगा, आर में, तो इसलिए दोनों क्या है, Vector Space है। परंतु आर ओवर सी तथा क्यू ओवर are सदिश समष्टियाँ नहीं है, चूंकि ये अदिश गुणन संक्रिया के लिए समृद्ध नहीं है, क्लोज नहीं है, चूंकि अदिश गुणन संक्रिया के लिए क्या नहीं है, समृद्ध नहीं है। चूंकि सदिश समष्टियाँ है तो सबसे पहले ग्रुप की जो चारों प्रॉपर्टी है वो भी सेटिस्फाई होनी चाहिए। तो इसमें पहली प्रॉपर्टी जो समृद्धता की प्रॉपर्टी है, क्लोजर की जो प्रॉपर्टी है उसको क्या नहीं कर रहा, सेटिस्फाई नहीं कर रहा। देखें जैसे आर ओवर सी है तो आर ओवर सी का जो है, जो भी हम किसी संक्रिया पे कराएंगे, जैसे हमने गुणन संक्रिया के लिए लिया, डॉट कराएं, गुणन कर संक्रिया का पे ऑपरेशन पे दो एलिमेंट लें और उनका गुणन संक्रिया कराएं, उसके बाद जो एलिमेंट है वो किसमें बिलोंग करना चाहिए, आर ओवर सी का आर में बिलोंग करना चाहिए। जैसे सी हमने लिया वन प्लस आयोटा और आर लिया हमने थ्री, तो अगला आपका क्या प्राप्त होगा एलिमेंट हमें थ्री प्लस थ्री आयोटा, तो three plus three iota belongs to R, does not belongs to R, तो इसका मतलब आर ओवर सी क्या नहीं है, Vector Space नहीं है। इस-, इसी प्रकार क्यू ओवर are देखें हम, आर हमने लिया जैसे अंडर रूट टू और क्यू लिया हमने वन अपॉन थ्री, तो अगला हमें एलिमेंट क्या प्राप्त होगा गुणन संक्रिया के लिए, under root two square root of two upon three, तो किसमें belong, does not belongs to, does not belongs to Q, चूँकि क्यू में बिलोंग्स नहीं कर रहा, चूँकि जो स्क्वायर रूट वाली जो, जो भी नंबर्स होते हैं वो किस, वो क्या होते हैं, इरेशनल नंबर होते हैं, परिमेय संख्या होती है, और चूँकि क्यू क्या है, परिमेय संख्या है, इसलिए क्यू ओवर are भी क्या नहीं है, Vector Space नहीं है। तो अतः आर ओवर सी तथा Q over R vector space नहीं है, चूँकि ये अदिश गुणन संक्रिया के लिए समृद्ध नहीं है। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज हमने आपको सबसे पहले जो आपकी पेपर फर्स्ट है उसकी यूनिट फर्स्ट के बारे में पढ़ाया। तो आप आज से हमने यूनिट फर्स्ट आपकी प्रारंभ की है, तो उसमें आपको सबसे पहले मैंने आपने को आंतरिक तथा बाह्य संक्रियाओं के बारे में बताया, इंटरनल तथा एक्सटर्नल ऑपरेशंस क्या होते हैं उनकी डेफिनेशन बताई। इसके बाद Vector Space की डेफिनेशन बताई, और उसके Vector Space की डेफिनेशन में अगर पांच प्रॉपर्टी है, B one, B two, B three, B four, B five को पांच प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करे, उसके साथ चूंकि फर्स्ट प्रॉपर्टी में क्रम विनिमय समूह की बात करते हैं प्लस संक्रिया के लिए, तो उसमें ग्रुप की चारों प्रॉपर्टी भी क्या होनी चाहिए, सेटिस्फाई होनी चाहिए। तो वो क्या होगा, कोई भी हमें Example दे रखा है तो उसको Vector Space जब भी कहेंगे जब ये हमारी प्रॉपर्टी है पांचों, उनको क्या करें, सेटिस्फाई करें। उसके बाद हमने एक Example कर सॉल्व कराया, उसको, उसको सॉल्व किया आपको। उसके बाद हमने आपको रिमार्क्स बताई जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए आपको जब भी टाइम मिले आपको इसको पढ़ें, क्योंकि जो भी Topic है मैंने आपको आज पढ़ाया है उससे रिलेटेड आपकी बुक में पाँच दस बारह Example हैं, उनको आप देखें, जो ये Example आप सॉल्व कर सकें उन्हें सॉल्व करें। Okay student.